जहिन दोस्तों मैं रहुल सोलंकी व्यदानते कडिमी इंदोर के डिजिटल प्लेटफरम पर आपका स्वागत करता हूँ आज हम ऐसे स्पोर्ट्स परसन के बारे में चर्चा करेंगे जिनों ने भारत का अंतरास्टी लेवल पे नाम रोसन किया है जी हाँ दोस्तों उसका नाम है पीवी शिंदू बेड्मिंटन प्लेयर बेड्मिंटन के दुनिया में इन्होंने एक अलगी इस्तर पर भारत को पहचान दिलाई है इनकी उपलब्दियों के बारे में चर्चा करते हैं दोस्तों क्योंकि एक्जाम की द्रस्टी से पीवी शिंदू बहुत ही महतुपुण है तो चर्चा करते हैं PV शिंदू के बारे में पहले बाद तो यही से question आता है कि PV शिंदू का किस खेल से संबंदित है तो है बैडमेंटन खिलाडी ठीक तो यह ध्यान रखना आप अगला देखते हैं भारती महिला बैडमेंटन खिलाडी PV शिंदू नाम है PV शिंदू इसका पूरा नाम की बात करते हैं तो इसका पूरा नाम है पूसरला वेंकट सिंदू तो यह question भी पूछा गया है तो आप इसको भी note करिये जन्म की बात करते हैं तो इनका जन्म हिद्राबाद में हुआ था 5 जूलाई 1995 95 यह तो नहीं पूछा गया लेकिन यह हिद्राबाद तेलंगाना यह हमारे लिए important है तो यह चीज अब दिहान रखना है हिद्राबाद तेलंगाना इनका कोच का नाम भी पूछा गया है कोच है पूलेला गोपीचन तो यह question भी पूछा गया है पीवी सिंदू से जितने भी question बनने की संभावना है दोस्तों उन सारे point पे हम discuss करेंगे सम्मान की बात करते हैं तो सम्मान तो पदम भूछन आवाड ठीक है पदम भूछन आवाड की बात करते हैं तो 2020 में इनको मिला है पदम भूछन आवाड फिर बात करते हैं राजियो गांदी खेल रतने राजियो गांदी खेल रतने 2016 में ही इनको प्राप्त हो गया था ठीक ये पदम स्री की बात करते हैं तो 2015 में ये भी पूछा गया question है ठीक की breakthrough sports person 2014 लेकिन अरजुन आवाड ये हमारे लिए important है तो ये इसको भी ध्यान रखना अरजुन आवाड 2013 में इनको मिला था देख सकते हैं silver medal इनके पास में है silver medal कब जीता था पीवी शिंदु ने 2016 Rio Olympic Rio Olympic में में जीता था ठीक Rio Olympic में इन्होंने silver medal जीता इसलिए इसका नाम उपनाम किस नाम से जाना जाता है और silver girls silver girls के नाम से जाना जाता है और Olympic में दो medal जितने वाली पहली महिला खिलाडी बन गई है उपलब्दियों के बारे हम बात करते हैं उपलब्दिया Olympic खेल कांशी पदक 2020 टोक्यो ओलम्पिक रज़त पदक 2016 तो यह चीज आप दिहान रखना है कि कि इन्होंने Olympic में एक मात्र महिला मात्र महिला जिसने Olympic में दो medal जिते हैं जिसने Olympic में दो medal जिते हैं तो यह चीज अब दिहान रखना है है ना 2016 में रज़त पदक जिता था और 2020 में अभी हाली में कहां से पदक जिता है फिर बात करते हैं पॉइंट नम्मर टू बीश्व चेंपियंशिप्स खेर यह हमारे लिए इतना important नहीं लेकिन कुछ important इसमें देखते हैं स्वर्ण पदक 2019 तो यह थोड़ा हमारे लिए महत्वपून हो सकता है ठीक वीश्व चेंपियंशिप महिला में इन्होंने स्वर्ण पदक जिता था बेशल में और रज़त पदक 2018 में नाजिंग है ना फिर रज़त पदक 2017 में जिता था ग्लास को और कांशे पदक 2014 और कांशे पदक 2013 में भी इन्होंने जिता था तो यह चीज आप द्यान रखना हमारे लिए important क्या है सबसे ज़्यादा important Olympics 2016 भी पूछा जा सकता है तो यह चीज आप द्यान रखना अगला है Uber Cup इसको खाली द्यान नहीं रखना है आपको कांशे पदक 2014 में नई देली और कांशे पदक 2016 में कूशान में इन्होंने जिता था Uber Cup भी इन्होंने कांशे पदक जिता है तो यह चीज भी अब द्यान महिला टीम में इन्होंने कांशे पदक जिता था और Commonwealth खेल की बात करते हैं तो Commonwealth Games में कांशे पदक 2014 ग्लास को ठीक है और Asia Championship की बात करते हैं तो Asia Championship में इन्होंने कांशे पदक जिता था 2014 जिमची ओन में जिता था आगला देखते हैं दक्सी ने एश्याई खेल 2016 रजट पदक गोहाटी में हुए थे और सुर्ण पदक 2016 में ही जिता था इन्होंने गोहाटी में Asia Junior Badminton Championship की बात करते हैं तो कांशे पदक 2011 लकनाओ में हुए थे यह गल्स है दोस्तों खाल्स सिंगल और कांश पदक 2011 में लकनाओ में जिता था मिसरी टीम में अगला देखते हैं 2012 में है उन्होंने सुर्ण पदक जिता था गिमची ओन में girls singles commonwealth youth games की बात करते हैं तो commonwealth youth games 2011 में Douglas ठीक मैं जिताता है इने girls single में तो दोस्तों ये सारे facts आप याद रगना और next part में मिलते हम नीरत चोपड़ा के साथ thank you आज के लिए